नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा भारत के पहले tyre park के बारे में जो Kolkata में शुरू हुआ है। West Bengal ने ये इनिशिएटिव क्यों लिया, टायर्स को रिसाइकल करना इतना प्रॉब्लमेटिक क्यों है, इन सब बातों के बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक StudyIQ Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहें। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो महिपाल राठौड़ आईडी पर मुझे फॉलो कर सकते हैं ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर, और इसी नाम से आपको मेरा टेलीग्राम चैनल भी मिल जाएगा जहां पर मेरे सारे लेक्चर्स के पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब क्योंकि हमारा टॉपिक एक वेस्ट प्रोडक्ट से रिलेटेड है तो आप लोगों के लिए उसी से जुड़ा हुआ एक सवाल है। भारत में एक गार्डन है जिसका नाम है रॉक गार्डन। ये कहने को रॉक गार्डन है इसका नाम, लेकिन एक्चुअली में इसमें ज़्यादातर जो कलाकृतियां हैं वो स्क्रैप से या वेस्ट मटेरियल से बनी हुई हैं। ये रॉक गार्डन देश के कौन से शहर में स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं चंडीगढ़, नई दिल्ली, भोपाल या चेन्नई। आंसर आपको कमेंट सेक्शन में मुझे देना है और मैं इसका जवाब आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा। तो ये है Kolkata का tyre park. इस पर पिछले कई महीनों से काम चल रहा था और यहाँ पर जैसा कि नाम ही बताता है कि टायर्स को रखा गया है और उनमें कुछ अलग-अलग तरह की कलाकृतियां बनाई गई हैं, कुछ डिजाइन्स बनाई गई हैं और ये सभी टायर स्क्रैप टायर हैं, डिफेक्टिव टायर्स हैं जो फेंके जा चुके हैं, जिनका अब कोई यूज़ नहीं है। गाड़ी में टायर एक निश्चित अवधि तक चल सकते हैं। I hope आप सभी को ये बात मालूम होगी। 10, 20, 30 हज़ार किलोमीटर बाद कार्स में टायर चेंज करने पड़ते हैं, ट्रक्स में थोड़े और जल्दी करने पड़ते हैं। तो ये टायर्स जब फेंके जाते हैं, जब वेस्ट की तरह पड़े रहते हैं, तो इनका कोई उपयोग नहीं होता है। तो इन टायर्स को art में कन्वर्ट करके Kolkata ने, Kolkata सिटी ने ये इनिशिएटिव लिया है and to be specific West Bengal Transport Corporation ने इस पूरे प्रोजेक्ट को अंजाम दिया है। तो इन्होंने art इंस्टॉलेशंस बनवाए हैं using bright paint and innovative design. और इसकी लोकेशन क्या है? Esplanade. अब जो Kolkata के नहीं है उनके लिए इसका कोई रेलेवेंस नहीं है कि लोकेशन क्या है, लेकिन जो West Bengal से हैं या Kolkata के निवासी हैं उन्हें मालूम होगा कि इस जगह की इंपॉर्टेंस क्या है। Esplanade Kolkata का सबसे बिजिएस्ट एरिया माना जाता है ये। यहाँ पर ज़्यादातर बसेस और ट्रैम्स का ओरिजिन है। आप में से जो इस वीडियो को Kolkata से देख रहे हैं तो ट्राई कीजिए कि इस जगह को आप कभी विजिट करें। और जब मैं Kolkata आऊँगा, अभी तक कभी आया नहीं हूँ, तो definitely I would like to visit this place as well. इस park में टायर्स को पेंट किया गया है, लोकल art को दर्शाया गया है, कुछ हिस्टोरिक मोटिव्स हैं जैसे कि शहर के कुछ इंपॉर्टेंट ब्रिजेस या ट्रैम, बसेस, इनको भी यहाँ पर दर्शाया गया है और जो लोकल art है उससे भी इंस्पिरेशन ड्रॉ करी है। और देखिए बैठने के लिए कितनी सुंदर कुर्सियाँ यहाँ पर बनाई गई है और ये सब कुछ टायर्स को यूज करके बनाया गया है। और कई सारे सिंपल art ऑब्जेक्ट्स भी हैं जैसे फ्लावर पॉट्स एटसेट्रा। Kolkata शहर के मध्य स्थित esplanade नाम के इस एरिया की इंपॉर्टेंस इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि यहाँ से ट्रैम्स की शुरुआत हुई थी। जब Kolkata में लगभग 120 साल पहले ट्रैम की स्टार्टिंग हुई थी तो इसी एरिया से ट्रैम्स ओरिजिन होती थी। और जब 1984 में पहली बार अंडरग्राउंड मेट्रो रेल शुरू हुई थी भारत में, तब भी esplanade से ही उसकी शुरुआत हुई थी। अभी भी यहाँ पर एक मेट्रो म्यूजियम जैसा बना हुआ है, स्मरणिका उसका नाम है। एक पुरानी ट्रैम कार यहाँ पर रखी गई है। 3 महीने पहले यहीं से Kolkata tram library की भी शुरुआत करी गई। ये एक नया इनिशिएटिव है जिसमें again West Bengal transport corporation ने क्या किया कि एक ट्रैम को कन्वर्ट कर दिया लाइब्रेरी में, तो इसमें स्टूडेंट्स बैठ के पढ़ सकते हैं और फ्री वाईफाई भी मिलेगा और ये भी esplanade और श्याम बाजार के बीच में चलती है। तो ये esplanade एक तरह से Kolkata शहर का सेंटर कह सकते हैं या फिर ट्रांसपोर्ट हब कह सकते हैं। अब इस तरह के art इंस्टॉलेशन को बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? देखिए, दुनिया भर में टायर्स एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है सॉलिड वेस्ट की, कि टायर्स के साथ क्या किया जाए। इतनी बड़ी-बड़ी लैंडफिल्स हैं दुनिया में टायर्स की कि वो स्पेस से भी नजर आती हैं। I think Kuwait में एक साइट है जो स्पेस सैटेलाइट गूगल मैप पर भी आप देख सकते हैं कि उसमें आपको टायर्स का लैंडफिल नजर आएगा ब्लैक कलर का। तो ये टायर डंपिंग जो है ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन गई है पूरी दुनिया के लिए। और कैलकाटा शहर में, I am sorry, Kolkata शहर में West Bengal ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की खुद की बसेस से ही 800 टायर हर साल डिस्कार्ड करे जाते हैं। अब इन टायर्स का करें क्या? तो इसके लिए एक सुझाव आया कि क्यों ना एक art इंस्टॉलेशन बना दिया जाए और वहां पर लोग आएंगे, उनको टिकट चार्ज किया जा सकता है, उससे एक इनकम जनरेट हो जाएगी। तो इस वेस्ट मटेरियल से और कुछ नहीं तो कम से कम थोड़ी बहुत इनकम तो जनरेट हो। तो इसी तरह से ये आइडिया आगे बढ़ा। तो वेस्ट टायर्स को कैसे डिस्पोज किया जाए, इस चैलेंज का जवाब West Bengal ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन ने निकाला art के रूप में कि कलरफुल art बना दो और इस सुंदर art को देखने लोग आएंगे। Kolkata शहर वैसे अपने art इंस्टॉलेशंस के लिए पहले से फेमस है। जब दुर्गा पूजा में पांडाल लगते हैं तो हर पांडाल एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करता है अलग तरह के art इंस्टॉलेशन के माध्यम से, लेकिन अब Kolkata में एक परमानेंट art इंस्टॉलेशन बन जाएगा। वैसे Kolkata में कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के दौरान पब्लिक ट्रांसपोर्ट के रेवेन्यूज को बहुत बड़ा झटका लगा है, सभी जगह लगा है, लेकिन Kolkata में ही प्रॉब्लम और ज़्यादा है क्योंकि ऑलरेडी ट्रैम्स जो हैं वो इतनी प्रॉफिटेबल नहीं होती हैं और अब इनकम और कम हो गई है, टिकट सेल कम हो रही है, तो इसीलिए इस तरह के नॉन ट्रैफिक रेवेन्यू पर ध्यान देने की आवश्यकता आई और West Bengal ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन ने यह आइडिया इंप्लीमेंट किया। अब टायर्स के बारे में मैं आपको बेसिक जानकारी देता हूं। देखिए, नेचुरल रबर जो है टायर केवल उसी से बन सकते हैं। सिंथेटिक रबर आता है लेकिन वो टायर के इस्तेमाल में बहुत कम लिया जाता है। उसके पीछे रीजन ये है कि नेचुरल रबर की जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज हैं, उसकी इलास्टिसिटी है, वो बहुत अच्छी होती है कंपेयर टू सिंथेटिक रबर। इसीलिए नेचुरल रबर के टायर्स को ही मोस्टली कार्स में यूज किया जाता है। सिंथेटिक रबर इतना वाइड स्प्रेड यूज नहीं किया गया है। और दुनिया का 95% रबर प्लांटेशन कहाँ होता है? दक्षिण पूर्व एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया, खास करके मलेशिया, इंडोनेशिया, थाईलैंड जैसे जो देश हैं, और भारत और श्रीलंका में भी होता है, लेकिन जो मेन हब है वो साउथ ईस्ट एशिया है। तो यहाँ पर 95% वर्ल्ड के रबर प्लांटेशंस हैं। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था। आज से लगभग 100 साल पहले साउथ अमेरिका हब हुआ करता था रबर प्लांटेशंस का, लेकिन 1930 के दशक में एक बीमारी आई थी, रबर ट्री ब्लाइट। ये एक फंगस के कारण आई थी, माइक्रोसाइक्लस यूलेई। इस फंगस के कारण साउथ अमेरिका का पूरा रबर प्लांटेशन बर्बाद हो गया और उसके बाद पूरा हब शिफ्ट हो गया साउथ ईस्ट एशिया में। और आज भी ये बीमारी साउथ ईस्ट एशिया ना पहुंच जाए इसको बहुत ध्यान में रखा जाता है, इसलिए क्वारंटाइन रूल्स हैं कि साउथ अमेरिका से डायरेक्ट फ्लाइट्स नहीं जाती हैं साउथ ईस्ट एशिया, अब कोई ना कोई या तो बीच में स्टॉप होता है, तो ये लीफ ब्लाइट फैल ना जाए उसके लिए इस तरह के रूल बनाए गए हैं। ऐसा नहीं है कि मलेशिया से साउथ अमेरिका आप पहुंच नहीं सकते, देर आर फ्लाइट्स, लेकिन अवॉइड किया जाता है कि डायरेक्ट फ्लाइट्स ना हो और उनमें भी इस तरह के जो प्लांट्स हैं या फिर प्लांट सैंपल्स हैं उनको क्वारंटाइन किया जाता है, उनको ट्रांसपोर्ट नहीं किया जाता। और जहाज़ों से डेफिनेटली लैटिन अमेरिका कनेक्टिविटी है, लेकिन ये जो लीफ ब्लाइट फंगस है ये इतने लंबे समय तक सर्वाइव नहीं कर सकती इनऑर्गेनिक सर्फेसेस पर, तो इसीलिए शिप्स सेफ होते हैं लेकिन फ्लाइट्स सेफ नहीं है, क्योंकि फ्लाइट्स तो कुछ घंटों में आपको वहां पर पहुंचा सकती है। अब बात करते हैं हम रिसाइकलिंग की। तो टायर्स को रिसाइकल करना एक बहुत ही टेढ़ी खीर है। कारण क्या है? पहला, टायर बहुत ही बल्कि और हैवी होते हैं। कभी अगर आपने गाड़ी की स्टेपनी चेंज करी है तो आप जानते ही होंगे कि मैं क्या बात कर रहा हूं। और ये तो कार के टायर हैं, अगर आप ट्रक्स के टायर देखेंगे, इंडस्ट्रीज में जो यूज होते हैं हैवी व्हीकल्स, उनके टायर देखेंगे तो वो और भी बड़े होते हैं। तो टायर्स को पहली बात तो मैनेज करना बहुत आसान है, आई एम सॉरी बहुत डिफिकल्ट है। तो बल्कि और हैवी होने के कारण एक तो ये जगह भी बहुत घेरते हैं, बड़ी बड़ी लैंडफिल साइट्स को ये भर देते हैं। दूसरी समस्या, इसमें लीचिंग बहुत होती है। लीचिंग का क्या मतलब है? जब टायर को जला दिया जाता है तो उसमें उसके बाद एक लिक्विड निकलता है, ऑयल जैसा वो लिक्विड होता है, वो जमीन में लीच कर जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि टायर को जलाते क्यों हैं? देखिए रिसाइकलिंग इतनी मुश्किल है, इसलिए ज्यादातर स्क्रैप डीलर्स टायर्स को जला ही देते हैं। अगर स्क्रैप डीलर नहीं जलाते तो प्रोटेस्ट वाले जला देते हैं। तो टायर को जलाना एनवायरमेंट को आप पोल्यूट कर रहे हैं, और दूसरा वो जो लीच होगा वो पानी में जा सकता है, नीचे अंडरग्राउंड वाटर को पोल्यूट कर सकता है। लेकिन फिर भी लोग जलाते ही हैं उसको ज्यादातर, क्योंकि टायर्स को हैंडल करना एक बहुत ही कॉस्टली प्रोसेस है। तीसरा रीजन, हम रिसाइकल टायर्स का इस्तेमाल कार्स में, ट्रक्स में इतना नहीं कर सकते क्योंकि उसकी क्वालिटी बहुत कम हो जाती है। तो अगर रिसाइकल टायर है तो उसकी रबर उस क्वालिटी का नहीं होगा जो नेचुरल रबर का होता है। तो it is easier and it is cost effective to get a tyre from natural rubber, यानी कि रिसाइकल करने की बजाय नए नेचुरल रबर का टायर बनाना कंपनीज के लिए ज्यादा सस्ता पड़ता है। अब हालांकि इसमें देखो रीट्रेडिंग होती है, जो ट्रांसपोर्ट बिजनेस से जुड़े हुए हैं उन्हें पता होगा कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। रीट्रेडिंग का मतलब होता है कि ये टायर है, ठीक है, चलो इस तरह का टायर होता है। अब इसमें क्या होता है, धीरे धीरे जब गाड़ी चलती है तब ये टायर की यहाँ से थोड़ी सी जो थिकनेस है वो कम हो जाएगी। और रीट्रेड में क्या होता है, इस थिकनेस को फिर से बढ़ा दिया जाता है, एक लेयर चढ़ा दी जाती है टायर के ऊपर रिसाइकल टायर की। लेकिन इस ऑप्शन को सभी लोग प्रेफर नहीं करते हैं क्योंकि इसमें अगेन टायर की राइड क्वालिटी पर असर आता है। तो नेचुरल रबर के अलावा अब दूसरे ऑल्टरनेटिव खोजे जा रहे हैं टायर्स बनाने के लिए। तो रिसेंटली कॉन्टिनेंटल नाम की जो कंपनी है, टायर कंपनी, उसने ये नई टेक्निक ईजाद करी है जिसमें डेंडिलियन फ्लावर्स को यूज करके ये रबर बनाएंगे, उससे टायर बनाए जाएंगे। और इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि डेंडिलियन टेम्परेट क्लाइमेट में भी ग्रो करता है, तो साउथ ईस्ट एशिया पर जो पूरी निर्भरता है टायर इंडस्ट्री की वो धीरे धीरे खत्म हो सकती है। तो ये जो कॉन्टिनेंटल का टायर है ये 2020 की शुरुआत में ही उन्होंने लॉन्च किया था। इसका नाम याद रख लेना, टेरेक्सा गम इस टायर का नाम है। मे बी किसी एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाए। टेरेक्सा गम नाम से ये कमर्शियली बेचा जा रहा है और इसके पीछे रीजन क्या है कि डेंडिलियन का जो बॉटनिकल नेम है वो टेरेक्सा कम होता है, तो इसीलिए इसका नाम रखा गया है टेरेक्सा गम इस टायर का। अब मैंने आपसे एक सवाल पूछा था लेक्चर की शुरुआत में कि रॉक गार्डन कहां पर स्थित है, तो इसका आंसर है ए चंडीगढ़। बहुत ही फेमस लैंडमार्क है ये चंडीगढ़ शहर का और इसके पीछे एक अनोखी कहानी है। एक व्यक्ति थे नेक चंद, जिनकी 2015 में मृत्यु हो गई। तो 1950s में ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, इन्होंने सीक्रेटली एक एरिया के अंदर वेस्ट प्रोडक्ट से इस तरह की कलाकृतियां बनानी शुरू करी। ये 18 साल तक इन कलाकृतियों को सीक्रेटली बनाते गए। फाइनली जब सरकार को पता चला कि इतने बड़े एरिया में एक आदमी ने इतनी कलाकृतियां बना दी है, तो पहले तो तोड़ने की कोशिश करी गई, लेकिन फिर जनता इनके सपोर्ट में आ गई, तो अल्टीमेटली ये रॉक गार्डन में park कन्वर्ट कर दिया गया और इनकी लेगेसी आज भी जारी है। इतने साल बाद भी लोग इसमें एडिशन करे जा रहे हैं। तो ये बहुत ही सुंदर गार्डन है। Please do visit it when you go to Chandigarh. Thank you very much for watching this. Have a great day.